फ्रेंड्स, हम कर रहे थे करंट अफेयर्स और टॉप 1000 करंट अफेयर्स हमने शुरू किया था, जिसमें हमने 500 क्वेश्चन कर लिया था। अब इस वीडियो में हम 501 से स्टार्ट करेंगे और 500 से 600 100 क्वेश्चन इस वीडियो में हम देखेंगे। चलिए स्टार्ट करता हूँ क्वेश्चन नंबर 501 से। तो पहला सवाल आज के वीडियो का क्या है कि रिसेंटली ए अल मोहम्मद अल हिंदी 2023। अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों हो गया? क्योंकि 2023 का है और दूसरा हिंदी है, अल मोहम्मद अल हिंदी ये एक एक्सरसाइज है और ये इंडिया ने किया है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो गया। किस कंट्री के साथ किया है? ये किया है सऊदी अरब के साथ। दूसरा क्वेश्चन है, which country has recently decided to celebrate the year 2025 as special tourism year. तो 2025 को स्पेशल टूरिज्म ईयर कौन सा ऐसा कंट्री है जिसने डिसाइड किया है कि इसको सेलिब्रेट करेंगे? आंसर क्या होगा? बी नेपाल। तीसरा क्वेश्चन है, where has Harris Park been renamed as Little India recently. तो लिटिल इंडिया आ गया, इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो गया। तो ये पार्क ऑस्ट्रेलिया में है और इसको नाम दे दिया गया है लिटिल इंडिया। कभी जाके देखिएगा कैसा पार्क है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 504, the government of India has recently launched operation Karuna for relief and rescue in which country affected by cyclone. तो ऑपरेशन करुणा किस कंट्री के लिए इंडिया ने रिसेंटली लॉन्च किया है? तो देखिए ये लॉन्च किया है म्यांमार के लिए। अभी क्या हुआ था, आंसर बताता हूँ पहले, आंसर है बी म्यांमार। तो हुआ यह था कि एक साइक्लोन आया था मोचा, मोची का बड़ा भाई मोचा, ठीक है, एक साइक्लोन आया था मोचा, और ये साइक्लोन इतना भयंकर था कि ये म्यांमार को बहुत बुरी तरह से प्रभावित किया था। म्यांमार और थोड़ा सा बांग्लादेश का भी एरिया इसने प्रभावित किया था। और इसमें जो है हमारा प्यारा भारत इंडिया ने अपना सपोर्ट, अपना हेल्प भेजा था। तीन शिप गया था, शिवालिक, शिवालिक, कमोर्ता और तीसरे शिप का नाम था सावित्री। ये तीन शिप गया था और खाने पीने का सामान लेके और बहुत सारी चीज़ें लेकर म्यांमार के लोगों की मदद के लिए, रिलीफ एक तरह से रेस्क्यू और रिलीफ के लिए। तो इस ऑपरेशन का नाम दिया ऑपरेशन करुणा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने कंट्री का highest award companion of the order Fiji, ठीक है, इनको मिला है, और ये किस कंट्री से मिला है? तो नाम में ही दिख रहा होगा आपको, फिजी दिख रहा है, तो आंसर क्या हो जाएगा? डी फिजी। अगला क्वेश्चन है कि आई आईपीएल 2023 का टाइटल कौन जीता? तो ये भाई साहब महेंद्र सिंह धोनी का कप्तान, कौन सी टीम है? चेन्नई सुपर किंग्स, ठीक है, चेन्नई सुपर किंग्स ने जीता है। अगला क्वेश्चन है, which state has achieved 100% coverage of Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana. तो कौन सा ऐसा स्टेट है जिसने 100% प्रधानमंत्री जन धन योजना को अचीव कर लिया है? तो आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही आंसर है ए तेलंगाना। अगला क्वेश्चन है, which country has launch Typhoon a short range ballistic missile. तो ये टाइफून नाम का एक बैलिस्टिक मिसाइल कौन सा कंट्री है जिसने लॉन्च किया है? ये लॉन्च किया है टर्की, टर्की ने। अगला क्वेश्चन है कि where has where was the seventy six world health assembly organise recently. तो वर्ल्ड हेल्थ असेंबली ऑर्गेनाइज कहाँ हुआ है? ये छिहत्तरवां हुआ है, सेवेंटी सिक्स। ये हुआ है जिनीवा स्विट्जरलैंड में, जिनीवा स्विट्जरलैंड में, ठीक है, ए जिनीवा स्विट्जरलैंड। अगला है where was the third games India University Games inaugurated. तो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स कहाँ इनॉग्रेट किया जा रहा है? ये होगा उत्तर प्रदेश में। तीसरा है, ध्यान रखिएगा, ये थर्ड वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स कहाँ पे? यूपी में। अगला क्वेश्चन है कि who has become the first Arab women to go into space. ये बहुत ही खूबसूरत महिला है, नाम है रयाना बारनाबी और ये सऊदी अरबिया की हैं और एक्सियम मिशन टू पे ये गई हैं। रयाना बारनाबी एक्सियम मिशन पे गई हैं, ठीक है, मिशन का नाम है एक्सियम मिशन टू। अगला क्वेश्चन है कि recently who has been appointed as new brand ambassador of Tripura state tourism. तो त्रिपुरा स्टेट टूरिज्म की नई ब्रांड एम्बेसडर किसको बना दिया गया है? तो ये है हमारे भारतीय उप भारतीय पूर्व भारतीय कप्तान सौरव गांगुली, ठीक है, और इनको बना दिया गया है त्रिपुरा में स्टेट टूरिज्म के नए ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि biodiversity day, international biodiversity day हम कब मनाए हैं? ये हम मनाते हैं 22 मई को, D twenty second of May. इस बार का थीम क्या था? तो इस बार का थीम था why do we need, why do we need biodiversity, why do we need biodiversity, यही इस बार का थीम था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which tennis player has won the men single title in Italian Open. तो इटालियन ओपन में मेन सिंगल टाइटल किसको मिला है, बताइए किसको मिला है? चार ऑप्शन है, नोवाक जोकोविक, होलगर र्यून, डेनिल मेंडे मेंडेवेड और रॉबिन हासे। तो देखिए ये नाम सबसे खतरनाक है प्रोनाउंस करने वाला, ये है सी डेनिल मेंडवेडेव, मेंड मेडवेडेव, ठीक है। ये रशियन प्लेयर है भाई साहब, ये है रशियन प्लेयर, रशियन प्लेयर है, ठीक। और ये अभी इटालियन ओपन 2023 इन्होंने जीता है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि recently who has been appointed as the new master general sustainer. ये एमजीएस है, master general sustainer Indian army का किसको बनाया गया है? ये बनाया गया है अमरदीप सिंह औजला, अमरदीप सिंह औजला, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि रिसेंटली हु हैज, एक सेकेंड थोड़ा सा नीचे आना पड़ेगा, उस क्वेश्चन के पास जाना पड़ेगा। Recently who has been appointed as the new law minister, Kiren Rijiju को रिप्लेस करके लॉ मिनिस्टर किसको बनाया गया है? ये बनाया गया है अरुण राम मेघवाल, बी ऑप्शन, अरुण राम मेघवाल। अगला है रिसेंटली सिद्धारमैया को बाईसवीं चीफ मिनिस्टर बनाया गया है कौन से स्टेट का? तो ये बनाया गया है, आपको पहले से पता होगा, कर्नाटक की मुख्यमंत्री सिद्धारमैया। अगला क्वेश्चन है कि with the aim of spreading awareness about which disease a national day is celebrated across the country on sixteenth May every year. सोलह मई को एक दिवस मनाया जाता है, ये किस डिजीज के अगेंस्ट मनाया जाता है? और ये मनाया जाता है खतरनाक और इस समय फैल भी रहा है बहुत ज़्यादा, ये है बी डेंगू, डेंगू, बी डेंगू सिक्सटीन मई को मनाया जाता है, ध्यान रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि which Indian state has celebrated its foundation day on sixteen May? तो सिक्सटीन मई को ही कौन सा स्टेट है जो अपना फाउंडेशन में मनाता है? ये है सिक्किम, जहाँ पर अभी तीस्ता नदी में बहुत बाढ़ बाढ़ आया था, बहुत भयानक स्थिति हो गई थी। तो आंसर क्या हो जाएगा? सिक्किम। सिक्किम, तीस्ता नदी को सिक्किम की लाइफलाइन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि recently who has been appointed as the new CEO of micro blogging site Twitter? तो सिंपली ये पूछ रहा है कि ट्विटर के न्यू सीईओ कौन बनाए गए हैं? ये बनाए गए हैं लिंडा यकार, याकारिनो, लिंडा याकारिनो, लिंडा याकारिनो। अच्छा, फास्टेस्ट बैट्समैन इसमें दिया हुआ है फास्टेस्ट बैट्समैन, तो ये फर्स्ट बैट्समैन कह लीजिए जिसने फास्टेस्ट फिफ्टी लगाया है। ये फास्टेस्ट बैट्समैन गलत लिखा है यहाँ पे, तेरह बॉल में मार दिया पचासा। तो ये कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ इन्होंने मारा था और ये हैं हमारे राजस्थान के, मतलब है तो ये यूपी के, लेकिन खेलते हैं राजस्थान से, यशस्वी जायसवाल, बहुत ही यंग टैलेंट है और बहुत बेहतरीन। अगला क्वेश्चन है who has become the first Indian global brand ambassador of fashion brand Gucci या गुच्ची? तो गुच्ची को बनाया गया है आलिया भट्ट जी को ब्रांड एम्बेसडर। अगला सवाल है which female player has recently won the ICC player of the month award April 2023? तो अप्रैल 2023 के लिए किस फीमेल प्लेयर को बनाया गया है ICC player of the month? देखिए ये उतना इंपॉर्टेंट सवाल है नहीं, लेकिन एक बार हर महीने का जो लेटेस्ट है वो हम देख सकते हैं। तो इसका आंसर होगा नारुमोल छैवी, थाईलैंड की है ये नारुमोल छैवी, तो आंसर हो जाएगा बी। अच्छा, इसी में है कि अप्रैल में किस प्लेयर को, मेल प्लेयर को बनाया गया है ICC player of the month? तो ये हैं हमारे फ़खर जमान, पाकिस्तान के फ़खर जमान, ठीक है। अगला सवाल है कि which player, which male sportsman has recently won the Laureus world sportsman of the year award 2023? तो ये किसको मिला है? Laureus world sportsman of the year 2023। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। ये मिला है लियोनेल मेसी को, लियोनेल मेसी। अगला सवाल है कि recently the winner of Pulitzer prize 2023 has been announced, in which field are these awards given? तो ये पुलिट्जर अवार्ड जो है ये दिया जाता है जर्नलिज्म में, जर्नलिज्म में दिया जाता है ये अवार्ड, बेहतरीन अवार्ड है भाई साहब, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, recently Shabnim Ismail, a female player belonging to which country has retired? तो ये क्रिकेट से रिटायरमेंट ले लिया है, नाम से तो ये पाकिस्तानी या बांग्लादेशी लग नहीं, पर है ये साउथ अफ्रीकन, ठीक है। ध्यान से क्वेश्चन करना भैया। What is the rank of Indian India among 180 countries in the recently released world press freedom? Very very important question कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम का एक जो रिपोर्ट निकलता है 2023 में इंडिया का कौन सा रैंक है? ये बहुत ही खराब है, दुखद है, 161, ठीक है, 161। Recently who has been appointed the new MD and CEO of Bank of India? तो बैंक ऑफ इंडिया के नए एमडी सीईओ किसको बनाया गया है? ये बनाया गया है रजनीश कर्नाटक, जबरदस्त नाम है भाई इनका, याद हो गया होगा आपको, रजनीश कर्नाटक। अगला है the foundation day of which two state is celebrated every year on first May? तो पहले मई को महाराष्ट्र और गुजरात, इन दो स्टेट्स का फाउंडेशन डे होता है, महाराष्ट्र और गुजरात का। अगला क्वेश्चन है who has become the first world chess championship player of champion player of China? तो पहला चाइना का पहला प्लेयर जो चेस खेल के चैंपियन बना हो, कौन है ये? ये है डिंग लाइरेन, डिंग लाइरेन, डिंग लाइरेन। अगला क्वेश्चन है who has become the new president of cycling federation of India? ये भी इंपॉर्टेंट है, साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का चेयरमैन, न्यू प्रेसिडेंट पूछ सकता है। तो आंसर क्या होगा? जी हाँ, बिल्कुल करेक्ट है आप, पंकज सिंह।
पंकज सिंह। अगला क्वेश्चन है who has won the best actor award at Filmfare award 2023? तो ये 2023 में राजकुमार राव को मिला है बेस्ट एक्टर अवार्ड। अगला क्वेश्चन है who has been made the first village of India by the border road organisation? तो ये पहला विलेज बन गया है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। कौन सा है, क्या नाम है इसका? इसका नाम है माना। मान लिया, चलिए मान लेते हैं कि माना को मना, बना दिया गया पहला विलेज, और ये कहाँ पर है? उत्तराखंड में। अगला क्वेश्चन है in which state India first water metro service has been inaugurated? तो water, first water metro service ये कहाँ पे शुरू हो रहा है? ये हो रहा है, इनॉग्रेट कहाँ पे हुआ है? ये इनॉग्रेट हुआ है सिक्किम में। सिक्किम में डाउट है मुझे इस पे तो, हाँ ये सिक्किम नहीं है, इसका आंसर चेंज कर लीजिए, केरल है, ए केरल, केरल में, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि which state has recently become the first state in the country to approve, approve state good governance regulation? तो स्टेट गुड गवर्नेंस रेगुलेशन जो है ये कौन सा पहला स्टेट बन गया है जिसने अप्रूव किया है? तो ये बन गया है महाराष्ट्र ने, सी महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है which country has won Sudirman cup 2023? तो ये सुडीरमन कप टाइटल जो जीता है तेरहवीं बार जीता है, कौन सा कंट्री है? ये है चाइना। और ये सुडीरमन कप होता किसमें, कौन सा, कौन से गेम में होता है? ये होता है इंटरनेशनल बैडमिंटन कप है ये। तो क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि ये कौन से स्पोर्ट्स में सुडीरमन कप 2023 या सुडीरमन कप खेला जाता है, ठीक है। अगला है which press has won the prestigious Pulitzer prize 2023 for international reporting of Russian Ukraine war? तो रशियन यूक्रेन वार के लिए किसको मिल गया है, किसको मिल गया है पुलिट्जर प्राइज 2023? देखिए चार ऑप्शन है आपके सामने, द वॉशिंगटन पोस्ट, बी है New York Times, C the Hindu है और डी बीबीसी इंडिया है। तो बिल्कुल सही आपने आंसर देख ही लिया होगा। आंसर क्या हो जाएगा? बी न्यूयॉर्क टाइम्स। अगला क्वेश्चन है कि where was the Petersburg climate dialogue 2023 held on climate change from May 1 to May 2? तो देखिए ये पीटर्सबर्ग क्लाइमेट डायलॉग 2023 हुआ था क्लाइमेट चेंज पे, ये बर्लिन में हुआ था, जर्मनी में। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा स्टार प्लेयर है जिसने दोहा डायमंड लीग जीता है? तो देखिए आंसर इसमें दिया हुआ है नीरज चोपड़ा, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि आंसर क्या है इसका। देखिए आंसर जो है नीरज चोपड़ा सेकंड आए थे, इन्होंने 83.8 मीटर फेंका था और ये लोग भाला फेंकते हैं जेवलिन थ्रो, और इसमें फर्स्ट जो आए थे वो थे जाकुब वाद लेजे, जाकुब वाद लेजे, और ये 84.24 मीटर इन्होंने फेंका था। ये हुआ कहाँ था? ये हुआ था यूजीन ओरेगन में, ओरेगन में ये कंपटीशन हुआ था, दोहा डायमंड लीग। ये दोहा जो है ये कतर की राजधानी है, तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which has become the first Indian state to provide free air travel? तो पहला स्टेट बन गया है जो देगा फ्री एयर ट्रेवल पिलग्रिम्स को। ये कौन सा स्टेट है? ये है मध्य प्रदेश, ठीक है, मध्य प्रदेश। अगला है who has recently declared kit sponsor? तो kit sponsor Indian cricket team का कौन है? एडिडास। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि which state of India the largest sky walk bridge has been inaugurated? तो स्काई वॉक ब्रिज जो है ये लार्जेस्ट है, ये इनॉग्रेट हुआ है तमिलनाडु में। ये कहाँ इनॉग्रेट हुआ है? तमिलनाडु, तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन है at which place the एक सौ पच्चीस feet tall statue of doctor Bhimrao Ambedkar has been unveiled on the bank of Hussain Sagar. तो ये नाम से ही क्लियर हो जाएगा कि हुसैन सागर लेक कहाँ पर है, हैदराबाद में। अगला क्वेश्चन है कि in which state the famous Tulja Tulja Bhavani temple, Tulja Bhavani temple कहाँ पर है, ये है महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन है the Reserve Bank of India has announced the return of how many rupees notes. तो ये दो हज़ार रुपये के नोट्स जो है वापस ले लिए हैं बैंक ने, आरबीआई ने। The Gujarat corps of Indian Army recently conducted joint food flood relief exercise named Jal Rahat, ये असम में हुआ है। गुजरात कॉर्प्स इंडियन आर्मी का इन्होंने ये ज्वाइंट फ्लड रिलीफ एक्सरसाइज किया है जल राहत, ठीक है, असम में। अगला क्वेश्चन है which country highest honour Chevalier de la Legion d'Honneur, ये टाटा सन चेयरमैन एन चंद्रशेखर, इन्होंने इनको मिला है। किस कंट्री का ये अवार्ड है, ये है फ्रांस का। किसका अवार्ड है ये, फ्रांस का। देखिए इस तरह का नाम लीजन दी ऑनर टाइप का नाम जो रहता है ना वो फ्रांस का ही रहता है। अगला क्वेश्चन क्या है कि where did the union defence minister Rajnath Singh inaugurate the first heritage centre. तो पहला heritage centre Indian air force आठ मई 2023 को कहां पर लगाया गया है, ये आंसर हो जाएगा चंडीगढ़ में, ठीक है, ए चंडीगढ़। चलिए चलते हैं 550, क्वेश्चन नंबर 550 क्या कह रहा है, one of the oldest landing ships of Indian Navy has been decommissioned. 36 साल काम करने के बाद इसको डिकमीशन कर दिया गया है। ये शिप का नाम क्या है, आईएनएस मगर, आईएनएस मगर। ये पूछ ही रहा था मगर मैंने किया क्या कि तुमने मुझे डीकमीशन कर दिया, आईएनएस मगर। अगला क्वेश्चन है which state government has launch chief minister Kaushal Unnayan Rozgar Yojana. Chief minister Kaushal Unnayan Rozgar Yojana ये कौन सा स्टेट कर रहा है, ये कर रहा है उत्तराखंड। ये कौन कर रहा है, उत्तराखंड। अगला क्वेश्चन है कि world health organisation W H O ने Covid nineteen global health emergency इसको एंड कर दिया है। ये 7 मई 2023 से इसको एंड कर दिया गया। और अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं और अगर आप जिंदा हैं तो समझिए आप बहुत लकी हैं, बहुत लोग मारे गए। अगला क्वेश्चन क्या है, मैं तो हूँ ही लकी, मैं बना रहा हूँ वीडियो। अगला है कि which state has been ranked as the most innovative state in the recent national manufacturing innovation survey. तो ये है कर्नाटक, बी कर्नाटक, ठीक है। अगला क्वेश्चन है who has recently taken over. अच्छा इसका मतलब क्या हुआ कि मोस्ट इनोवेटिव स्टेट जो है ये एक नेशनल मैन्युफैक्चरिंग इनोवेशन सर्वे हुआ था, इसमें कौन सा स्टेट बनाया गया है, ठीक है, तो ये बनाया गया है किसको, कर्नाटक को। अगला क्वेश्चन है who has recently taken over seventeenth commander in chief. तो सेवनटीन्थ कमांडर इन चीफ किसको बनाया गया है, ये संजू बालाकृष्णन को बनाया गया है, संजू बालाकृष्णन। ये संजय दत्त वाला साजू है, ये संजू नहीं है, साजू, ठीक है। अगला क्वेश्चन है recently who has been elected the president of All India Theatre Council. All India Theatre Council, All India Theatre Council को में प्रेसिडेंट किसको चूज किया गया है, ये प्रशांत दामले। आंसर क्या होगा, प्रशांत दामले। अगला क्वेश्चन है कि where has a new species, ये उड़ता हुआ लिजार्ड मैंने बताया था पहले वीडियो में, ये कहां पर ढूंढा गया है, ये ढूंढा गया है मिजोरम में। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, next, which port has recently been conferred with the Sagar Shresth Samman. ये कोचिन पोर्ट को मिला है सागर श्रेष्ठ सम्मान, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये अवार्ड कौन दिया है, सर्बानंद सोनोवाल जी ने। अगला क्वेश्चन है which country has recently become the seventh country in the world to legalise euthanasia. Euthanasia का मतलब होता है पैसिव डेथ। पैसिव डेथ यानी अगर किसी ऐसी बीमारी से ग्रसित है कि अपनी जिंदगी आप त्यागना चाहते हैं तो उसको आप आराम से एक लीगल तरीके से कर सकते हैं। तो ये सातवां कंट्री बन गया है पुर्तगाल।
ठीक है, पुर्तगाल जिसने इसको लीगल कर दिया है। अगला है according to the survey of minister of commerce, ministry of commerce के सर्वे के अनुसार किस कंट्री ने recently third largest exporter of India, जो एक्सपोर्ट करती है इंडिया को, उसमें थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर किस, कौन सी कंट्री बन गई है? ये बन गई है नीदरलैंड। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, वुपुल्ला प्रणीत, ये बयासीवें ग्रैंड मास्टर हैं, ये किस स्टेट से बिलोंग करते हैं? तो ये करते हैं तेलंगाना से बिलोंग, ठीक है। Which country has recently confirm the first polio death, पहला पोलियो डेथ किस कंट्री ने कंफर्म किया है? तो ये किया है, पहले ऑप्शन दिखा देता हूँ फिर मैं बात करूंगा किस कंट्री ने किया है। देखिए ऑप्शन है आपके सामने इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश या अफगानिस्तान। तो आंसर क्या हो जाएगा? D Afghanistan will be the right answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन है which state has recently won thirteen hockey Indian India sub junior women's national championship. तो ये ऑप्शन है हरियाणा, झारखंड, उड़ीसा, उत्तरा, उत्तर प्रदेश। तो आंसर क्या हो जाएगा? ए हरियाणा। अंडर ये तेरहवां hockey India sub junior women national championship है और ये हरियाणा जीत लिया है। अगला क्वेश्चन है recently who has become the chairman of union public यानी यूपीएससी, इसके चेयरमैन किसको बनाया गया है? ये है हमारे मनोज सोनी साहब। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, with which state is the Himdata portal launched. Himdata portal launch किया गया है डिजिटल सर्विस के लिए, ये कौन सा स्टेट है जिसने इसको लॉन्च किया है? तो नाम में ही है हिम, हिमाचल, हिमाचल प्रदेश, ठीक है, बी हिमाचल प्रदेश। अगला question recently between two countries the fourth edition of joint exercise Samudra Shakti ये ऑर्गेनाइज किया गया है किस दो कंट्री के बीच? ये किया गया है इंडिया और इंडोनेशिया के बीच, इंडिया और इंडोनेशिया के बीच किया गया है, ए ऑप्शन, ठीक है। अगला है which state government has launch Geeta Karmikula Bima Yojana. Geeta Karmikula Bima Yojana ये तेलंगाना स्टेट ने इसको लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन क्या है कि 62 new satellites of Saturn the second largest planet of solar system have been discovered recently. तो ये कितने सैटेलाइट्स हैं सैटर्न के पास? ये है 145 सैटेलाइट। अब ये हो गया सबसे ज़्यादा सैटेलाइट वाला प्लेनेट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई लोग करंट अफेयर अगर नहीं पढ़ेंगे तो वो जुपिटर लगा के आएंगे, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? सैटर्न सबसे ज़्यादा हो गया सैटर्न के पास 145। अगला है according to recent sport tourist from which country have registered maximum presence in Sri Lanka tourism sector. तो श्रीलंका में ऑब्वियस है कि सबसे पास हम ही हैं इंडिया, तो सबसे ज़्यादा हम ही जाएंगे वहाँ, ठीक है, और उसके टूरिज्म डिपार्टमेंट को बढ़ावा देंगे। अगला क्वेश्चन है after Jammu and Kashmir in which state India largest lithium reserve. तो लिथियम रिजर्व सबसे ज़्यादा कहाँ पे मिला है? ये मिला राजस्थान में, बी राजस्थान। द्रौपदी मुर्मू जी ने कीर्ति चक्र दिया है और ये कितने लोगों को दिया है? डिफेंस इन्वेस्टिचर सेरेमनी हुआ था राष्ट्रपति भवन में 9 मई 2023 को, ये 8 लोगों को दिया है, 8 आदमी को कीर्ति चक्र। अगला क्वेश्चन है कि after how many years India has won a medal in men's double in the Asian badminton championship. Asian badminton championship में 58 साल के बाद मेडल जीती है इंडिया, गोल्ड जीती है, बहुत बड़ी बात है। India has started operating Sittwe port. तो ये सितवे पोर्ट कहाँ ऑपरेट करना स्टार्ट किया है? भूटान में, बांग्लादेश में, कहाँ? म्यांमार में, अफगानिस्तान में? जी हाँ, ये म्यांमार में किया है, जहाँ पे मोचा आया था, जहाँ पे कौन सा आया था? मोचा तूफान, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि which has become the first state to make digital health card. तो ये उत्तर प्रदेश की सरकार ने स्टार्ट किया है, 25,000 का कार्ड ये मिलेगा, पच्चीस हज़ार, पच्चीस हज़ार रुपये मिलेंगे, जिसमें आप कैशलेस सुविधा ले सकते हैं बच्चे के लिए। और ये स्कूल में एक प्रोग्राम हुआ था, उसी में ये मिला है। अगला क्वेश्चन है कि with whom is project Sanjay in the news. तो संजय जो है ये इंडियन आर्मी से रिलेटेड है, संजय, प्रोजेक्ट संजय। अगला है ऑन मई सिक्स दो हज़ार तेईस बॉर्डर हाट, ये कहाँ इनॉग्रेट किया गया है? ये इंडिया और बांग्लादेश, ये दो कंट्री है और बॉर्डर हाट एक भोलागंज जगह है, वहाँ पे ये इनॉग्रेट किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि which day was celebrated पंद्रह मई, पंद्रह मई को फैमिली एंड डेमोग्राफिक चेंज, ये इंटरनेशनल फैमिली डे मनाया जाता है पंद्रह मई को, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये डायरेक्ट पूछ लेगा कि इंटरनेशनल फैमिली डे कब मनाया जाता है, पंद्रह मई। अगला क्वेश्चन है कि which Indian American has recently been appointed as the US envoy for women issues, ये है गीता राव गुप्ता, गीता राव गुप्ता, ठीक है, गीता राव गुप्ता जी को बनाया गया है इनवॉय फॉर वुमेन इशूज। अगला है which country's former allrounder player Grant Bradburn, ये जो है नए कोच बनाए गए हैं पाकिस्तान क्रिकेट टीम के, ये कौन से कंट्री के हैं? ये है न्यूजीलैंड के। अगला क्वेश्चन में बहुत स्टार मार्क है, देखते हैं क्या है कि मोनलाम चेनमो फेस्टिवल ये कहाँ पे मनाया जा रहा है? ये मनाया जा रहा है लेह में, यानी लद्दाख में, और ये तीन साल बाद स्टार्ट हुआ है, कोरोना में तीन साल बंद था, पाँच दिन का ये फेस्टिवल होता है, महान प्रार्थना दिवस कहते हैं, इसमें बहुत प्रार्थना की जाती है और ये बुद्ध धर्म मेनली इसको बनाता है, बौद्ध धर्म, ठीक है। और ये कहाँ स्टार्ट हुआ है? फिर से स्टार्ट हुआ है तीन साल बाद, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो गया लेह लद्दाख। अच्छा, एक हॉर्नबिल फेस्टिवल है, तो ये कहाँ मनाया जाता है आप हमको बताइएगा। चलिए लिखा ही हुआ है यहाँ पे नागालैंड में। अगला सवाल क्या है, which institute of technology has partnered with DRDO, DRDO के साथ पार्टनर किया है आईआईटी मद्रास ने, और ये अंडर वाटर कम्युनिकेशन में अपना योगदान देंगे मिलके। अगला क्वेश्चन है, in which city police has recently launch stay in your lane campaign, ये शारजाह यूएई में, यूएई में एक जगह है शारजाह, जहाँ पे मैचेस खेले जाते हैं, और यहीं पे stay in your lane start हुआ है कैंपेन पुलिस के द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि where was the three day international museum expo 2023 held, ये न्यू दिल्ली में स्टार्ट हुआ है 18 मई 2023 को। अगला है who was the first Muslim women to do post graduation in Malayalam language, और अभी अभी इनकी मृत्यु हो गई है। ये फॉर्मर एमएलए रह चुकी हैं केरल की, इनका नाम है नबीसा उम्मल, नबीसा उम्मल इनका नाम है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला सवाल क्वेश्चन है कि at what position did India win 14 medals in Asia Cup stage two archery world ranking tournament held in Tashkent. तो सबसे पहली बात कि एशिया कप जो हुआ है स्टेज टू आर्चरी का, ये कहाँ हुआ है? ताशकंद में, और इसमें इंडिया की पोजीशन क्या है? चौदह मेडल के साथ इंडिया फर्स्ट पोजीशन पे है, बहुत ही गर्व की बात है। अगला है फिल्म लव इन नाइनटीज, ये पहली फिल्म बन रही है। ताजगिन एक कम्युनिटी है और ये अरुणाचल प्रदेश की एक कम्युनिटी है, और तपन नतान, ये तपन नतान इसको बना रहे हैं इस मूवी को, और ये बन रही है अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश की मूवी है। तो आपसे ये पूछा है कि ताजगिन कम्युनिटी है कहाँ की, तो ये है अरुणाचल प्रदेश की, और ये मूवी जो है ये ताजगिन लैंग्वेज में ही बनाई जा रही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि which American of Indian origin has recently been appointed as domestic policy adviser, तो ये डोमेस्टिक पॉलिसी एडवाइजर बना दिया गया है नीरा टंडन को, नीरा टंडन को। अगला क्वेश्चन है कि फिच रेटिंग है जीडीपी ग्रोथ का, ये फाइनेंशियल ईयर 2023-24 के लिए कितना रखा गया है? ये छह परसेंट रखा गया है, सिक्स परसेंट रखा गया है, ठीक है, सिक्स परसेंट रखा गया है। अगला क्वेश्चन है कि by whom has a campaign name Poshan Bhi Padhai Bhi, तो ये पोषण भी पढ़ाई भी ये किसने ये कैंपेन नाम दिया है? ये दिया है स्मृति ईरानी जी ने, दीदी ने, ये यूपी की ये अमेठी से सांसद है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि which edition of ocean conference, Dhaka में हुआ है ओशन कॉन्फ्रेंस, और ये कौन सा एडिशन है ओशन कॉन्फ्रेंस का? तो सिक्स्थ एडिशन है। पूछ ये भी सकता है कि ओशन कॉन्फ्रेंस हुआ कहाँ पे, तो ये हुआ है ढाका में। अगला है which has become the first state in India to implement the right to walk, ये हरियाणा ने स्टार्ट किया है राइट टू, सॉरी पंजाब ने स्टार्ट किया है, पंजाब ने स्टार्ट किया है राइट टू वॉक, और ये किया है protection of life and personal liberty, यानी कि आर्टिकल 21 के तहत राइट टू वॉक। अगला है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला है which state police is running a special campaign called operation Maryada, तो ऑपरेशन मर्यादा कौन से स्टेट की पुलिस ने स्टार्ट किया है क्लीनलीनेस मेंटेन करने के लिए? ये किया है उत्तराखंड, उत्तराखंड के पुलिस ने इसको स्टार्ट किया है। इन विच कंट्री, अगला क्वेश्चन है कि in which country Fuego volcano, Fuego volcano कौन से कंट्री में स्टार्ट हुआ है? ये हुआ है ग्वाटेमाला में, ग्वाटेमाला में। अगला क्वेश्चन है कि which women journalist imprisoned in Iran has been awarded UNESCO world press freedom award, तो ये वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम प्राइज 2023 मिला है किसको? ये तीनों को मिला है, नीलोफर हमीदी, ठीक है, इला इलाहे मोहम्मदी और नरगिस मोहम्मदी, इन तीनों को मिला है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम प्राइज 2023 और ये जेल में है, ठीक है। अगला है कि which country has given to this cyclone एक मोचा है, तो ये इसका नाम जो मोचा पड़ा है ये कौन से कंट्री ने दिया है? ये दिया है येमेन ने। और ये मोचा आपको बता चुका हूँ कि ये आया था कहाँ पर, म्यांमार में आया था, और ये कुछ बांग्लादेश के भी पार्ट को इफेक्ट किया था। अगला क्वेश्चन है अंटोनियो कार्बाजाल, ये अभी रिसेंटली मृत्यु हो गई इनकी, तो ये किस चीज़ से रिलेटेड है? ये फुटबॉल से रिलेटेड, किस गेम से रिलेटेड है? ये फुटबॉल से रिलेटेड है। क्या नाम है इनका? एंटोनियो कार्बाजाल। अगला क्वेश्चन है कि which company has recently replaced Bharat Pay, Bharat Pay को किस कंपनी ने रिसेंटली रिप्लेस किया है? ग्लोबल स्पॉन्सर ऑफ आईसीसी, तो ये लॉन्च किया है, बिल्कुल करेक्ट, मास्टर कार्ड ने, ए मास्टर कार्ड। अगला क्वेश्चन है कि on the occasion of national technology day, ये 11 मई को मनाया जाता है, 2023 में भी मनाया गया है, और नरेंद्र मोदी जी ने फाउंडेशन स्टोन रखा है साइंटिफिक प्रोजेक्ट्स। कितने करोड़ का ये प्रोजेक्ट है? ये है अंठावन सौ करोड़, five eight zero zero crore. अगला क्वेश्चन है कि which state government has inaugurated the Sea Harrier museum, Sea Harrier museum कौन से स्टेट ने इनॉग्रेट किया है? ये किया है आंध्र प्रदेश ने, आंध्र प्रदेश ने। अगला है who has been honoured with the Bharat Ratna doctor Ambedkar award, ये भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड जो है ये किसको मिला है? ये मिला है योगी आदित्यनाथ जी को। लास्ट सवाल इस वीडियो का है, who has become the first athlete to win both the Laureus world sportsman of the year award and the world team of the year award. तो लॉरेस वर्ल्ड स्पोर्ट्समैन और world team of the year, ये दोनों अवार्ड ये किसको मिला है? ये मिला है लियोनेल मेसी, और ये अर्जेंटीना के फुटबॉलर हैं, इनको ये अवार्ड मिला है, ठीक है। क्या है अवार्ड का नाम? Laureus world sportsman of the year और world team of the year, तो ये मिला है लियोनेल मेसी को। चलिए 601 से 700 अगले वीडियो में करेंगे, इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।